हे दोस्तो मेरी इस वाली वीडियो में मैंने आपको फुल स्टेक डेवलपर की कम्पलीट रोड मैप की जानकारी दी थी जिसमें की काफी सारे लोगों को कमेंट था कि क्या नॉन टेक स्टुडेंट भी वेब डेवलपमेंट की फिल्ड में अच्छा जोब पा सकता है तो देखो आपके इसी सवाल का जवाब इस वीडियो में आपको मिलने वाला है आज मैं आपको एक essay free bootcamp program के बारे में जानकारी दूँगा जिसके तुरू कोई भी non-technical student चाहे वो किसी भी stream का हो लाइक science, commerce, arts, engineering, etc वो भी एक successful web developer बन कर 100% job पा सकता है और यह सारी चीजे complete करने में उसको मातर 4 महिने का समय लगने वाला है देखो यह है समीर जिन्होंने recently Momentum India में as a full stack developer की post पे जोईन किया है और इससे पहले इन्होंने Circle of Life Healthcare Private Limited में as a software developer जोईन किया था और जानते हो best part यह है कि इन्होंने भी same training के थुरू इन दोनों jobs को ही crack किया है अगर आप यह कैसे student हो जो की unemployment की मार को जहल रहे हो due to lack of skill और आपके पास इतने पैसे और time भी नहीं है कि आप किसी अच्छे degree को ले पाओ तो यकीन मानों यह training आपके life को completely change करने वाला है क्या है वो training program कैसे join करना है सब कुछ जानेंगे details में step by step तो चलिए बिना किसी तरी के वीडियो के main content को start करते हैं आल राइट तो जैसा कि अब आपी देख सकते हैं मैं function up के official website पे हूँ basically ये bootcamp function अब के तरफ से करवाया जा रहा है जो कि एक placement bootcamp है तो सबसे पहले मैं आपको application process बताता हूँ जो कि बहुत simple है simply आपको description में एक link मिलेगा उस पे click करना है click करने के बाद आप directly इस वाले page पे आओगे यहाँ पे आपको अपना पहला नाम यहाँ पे last name और कोई भी अपना mobile number जिस पे आप whatsapp use करते हो उसको यहाँ पे mention कर देना है यहाँ पे tick mark करके get otp पे click कर देना है उसके बाद आप इस page पे चले जाओगे और यहाँ पे आपको कुछ basic details को fill कर लेना है और आगी का process आप यहाँ पे देख सकते हो total five steps है जिसमें कि पहला और दूसरा process मैंने आपको बता दिया third में आपको educational details fill करना है fourth में common सा interest exam देना है जिसे कि आप easily crack कर लोगे fifth में आपको एक basic सा interview clear करना है जिसमें कि किसी भी तरीके का coding related question नहीं रहेगा normal एक basic सा interview होगा जिसको clear करके आप इस program को join कर सकते हो तो total five steps है admission का उसके बाद course structure को समझते हैं जिसमें कि total ten skills आपको सिखाया जाएगा पहला skills रहेगा mandatory tech skills जिसमें कि web development की mandatory skills जैसे कि STMN, CSS, JavaScript, data structure, algorithm ये सारे चीजें सिखाये जाएगी उसके बाद आजाएगा specialization जैसा कि आप सबको पता है कि web development दो type के होते हैं एक होता है back end development और दूसरा होता है front end development इन दोनों से related information मैंने इस वाली वीडियो में अच्छे से बता है फिलाल मैं आपको बताता हूँ कि जब आप mandatory tech skills सीख जाओगे then आपको specialization चूज करना है कि आप back end developer बनना चाहते हो कि front end developer जो भी आप चूज करोगे उसके हिसाफसी जो skill sets यहाँ पे mention है like node.js, mongodb, rest APIs and front end के लिए react, hookings react, API integration यह सारी चीज़े आपको सीखाए जाएंगी उसके बाद finally soft skills की बारी आएगी जिसमें की English speaking, group discussion, presentation session ऐसी चीज़े इंक्लोड रहेंगी इस तरीकी का आपका पूरा curriculum रहेगा 16 हपते यानि की लगबक 4 मेने का समय लगेगा schedule की बात करें तो daily आपको 9 घंटे का dedicated web development classes दिया जाएगा जिसमें की 2-3 घंटे theory and conceptual learning अगले 2-3 घंटे mentor session, doubt solving and interview preparation करेंगा finally आखरी के 4 घंटे में आपका practical learning होगा इस bootcamp की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको real world projects पे काम करने का मौका मिलेगा जो की आपको directly job दिलवाने में काफी help करेगा बात करें companies की तो Amazon, Adobe, Uber, Cread, Flipkart, PTA, Mintra ऐसी धेरो companies है जो की यहाँ के students को hire करती है आप यहाँ के recent placement देख सकते हो काफी सारे students ने इस training का फायदा उठाके अच्छी अच्छी companies में job लिया है सभी के यहाँ पे आपको LinkedIn profile का link मिल जाएगा जिससे की आप directly इनसे contact करके feedback भी ले सकते हो और अपना एक अच्छा network भी create कर सकते हो अल्रेट, चलिए अब जानते हैं सबसे important point that is free क्या रहने वाला है क्योंकि मैं बार-बार free आपको बता रहा हूँ यहाँ पे free एक अलग केसे है चलो मैं बताता हूँ कैसे तो देखो यहाँ पे एक fee structure का column है जिसमें कि आपको सामने दिख रहा होगा zero fee that means जब आप यह training program join करोगे तब आपको एक भी रुपय देनी की ज़रूवत नहीं है जब तक आप पढ़ाई करोगे तब तक आपको एक भी रुपय ना कोई hidden charges ना कोई examination fee and other कोई भी fee pay करनी की ज़रूवत नहीं पड़ेगी जब तक कि आपकी job ना लग जाए वो भी minimum 5 लाख पर एनम की job यहाँ पे आप पढ़ सकते हो pay zero tuition fee until you get a high paying job अगर आपकी job 5 लाख से कम की लगी तो भी आपको fee pay करनी की ज़रूवत नहीं पड़ेगी इसके अलावा अगर आप एक female candidate हो तो आपको 50% का scholarship भी मिलेगा इस training program में जब आपकी job लग जाएगी तो आपकी जो salary होगी उसका 17% 17% अगले 36 महिनों तक EMI के तौर पे आपकी salary से deduct कर लिया जाएगा जो की scores का fee होगा यानि कि आपने अपने तरफ से एक भी रुपे pay करनी की ज़रूवत नहीं है जो भी fee ये लेंगे वो आपकी salary से लगे वो तब होगा जब आपकी job 5 लाख या उससे ज़्यादा की लगेगी तो इसके लावा नीचे आपको एक FAQ का column दिखेगा जिसमें की आपको fee and ISE agreements से related सारी important information मिल जाएंगी जिससे की आपके सारे doubts किलियर हो जाएंगे तो ये है पूरा training program का structure application process मैंने आपको बता दिया है description में आपको link मिल जाएगा अगले चार महिने तर अगर आपने डेडिकेटली इस training program में अच्छे से training ले ली तो 110% आपकी placement fix है तो इस तरीके से आप अपनी बेरोजगारी को दूर करके अपनी career को IT सेक्टर में काफी अच्छे level तक ले जा सकते हो तो उमीद है कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी इस related कोई doubt मन में है तो आप comment करके मुझे जरूर बताईए वीडियो अच्छे लगी हो तो like, share and subscribe करना ना बोले मिलते हैं अगली informative वीडियो के साथ तब तक के लिए thank you